What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study Lover family. आज का लेक्चर काफी शानदार रहने वाला है, काफी कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे। ऑल इंडिया रेडियो, PIB, अलग अलग न्यूज़पेपर से आर्टिकल जो भी आप लोगों के लिए एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, वो सारी इंपॉर्टेंट न्यूज आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं एक शानदार पर्सनैलिटी के साथ में। इनका नाम है उधम सिंह। उधम सिंह की जब भी याद यहाँ पर की जाती है तभी हम लोगों को जलियांवाला बाग जो मैसकर था, ये जो कांड था, वो हम लोगों को याद आ जाता है। इन्होंने यहाँ पर जो जलियांवाला बाग हुआ था उसके जो हत्यारे थे, जनरल डायर का नाम आप लोगों ने सुना होगा, तो माइकल ओ डायर, तो इनको इन्होंने गोली मारकर इनकी हत्या की थी तेरह मार्च 1940 में। देखिए जनरल डायर के द्वारा जो यहाँ पर ये घटना की गई थी ये 1919 में की गई थी। 1919 से लेकर तब तक इन्होंने पेशेंस रखा और जब इनको मौका मिला तब इन्होंने यहाँ पर इसकी हत्या की। ये गदर पार्टी जो कि यहाँ पर फ्रीडम स्ट्रगल मूवमेंट के ड्यूरेशन में आप लोगों को याद होगा गदर पार्टी का नाम, तो ये उस पार्टी से यहाँ पर कनेक्टेड थे। पर लेकिन जैसे इन्होंने इनको गोली मारी उसके जस्ट बाद ही इनको, ये आप लोग देखते हैं तेरह मार्च 1940 में इनके द्वारा उसको गोली मारी गई, उसी के जस्ट कुछ दिनों कुछ महीनों बाद यहाँ पर जुलाई 1940 में इनको फांसी दे दी गई पकड़कर, ठीक है। पर लेकिन फिर भी हमारी कंट्री में एक बहुत शानदार फ्रीडम फाइटर के नाम पर इनका नाम दर्ज है और उसी के साथ में इनको शहीद आजम सरदार उधम सिंह के नाम से भी पुकारा जाता है हमारी कंट्री में, ठीक है। तो इनके बारे में आप लोग जरूर याद रखिए, काफी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है अगर आप लोग हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो। इनके बारे में हम लोगों ने आज क्यों पढ़ा, 26 दिसंबर को इनका जन्म हुआ था, तो इसलिए इनके बारे में आज हम लोगों ने जाना। आगे बात करते हैं थोड़ी सी और हिस्ट्री के बारे में। यहाँ पर बात करते हैं बाबर के बारे में। बाबर को अगर दूसरे नाम से आप लोग पुकारें तो इनका नाम था जाहिर उद्दीन मोहम्मद। तो जाहिर उद्दीन मोहम्मद जो हमारी कंट्री में फर्स्ट एम्परर थे मुगल डायनेस्टी के, तो इनके बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। और देखिए ये यहाँ के नहीं थे, ये जो आए थे आज के डेट में उज्बेकिस्तान वाले एरिया में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर जो एम्परर जो तैमूर थे वहां पर, तो उन ये इनके वं, इनके वंशज थे वो, यानी कि जहां से जो ये निकल कर आए थे यहाँ पर, ठीक है। तो इनके बारे में आप लोग हल्का सा याद रखते हैं। हिस्ट्री जब आप लोग उठाकर पढ़ते हैं यहाँ पर तो बाबर का नाम भी काफी शानदार तरीके से आप लोगों को देखने को मिलता है। जो नींव रखी गई दिल्ली सल्तनत के बाद में मुगल साम्राज्य की, और जो सबसे लंबा चला अंग्रेजों के टाइम तक यहाँ पर रहा, जब अंग्रेजों ने आकर यहाँ पर टैकल किया उससे पहले तक आप लोगों को मुगल साम्राज्य देखने को मिलता है। तो उस साम्राज्य की नींव यहाँ पर बाबर के द्वारा ही रखी गई थी। तो दो पर्सनैलिटी के बारे में हम लोगों ने जाना। अब आप लोगों के सामने छोटा सा टेस्ट या फिर आप लोग इसे रिवीजन बोल सकते हैं, जो मैंने आप लोगों को पास्ट में अब तक पढ़ाया उसी का यहाँ पर एक नमूना है आप लोगों के सामने। तो देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन है। पहली बात की जा रही है हमारी कंट्री में जो नेशनल हाईवे होते हैं, सबसे बड़ा national highway, longest national highway कौन सा है, उसका नंबर आप लोगों को बताना है, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन बोला जा रहा है यहाँ पर, अगर हम लोग बात करें नॉर्थ से साउथ, यानी कि हम लोग ऊपर से अगर नीचे ऐसे बात करें तो यहाँ पर कौन से नंबर के यहाँ पर हाईवे नंबर देखने को मिलते हैं, इवन देखने को मिलते हैं या फिर और देखने को मिलते हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके बारे में आप लोगों को आइडिया होना चाहिए।
आगे बात की जा रही है इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में। इंटर स्टेट काउंसिल एक नॉन परमानेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, यानी कि परमानेंट नहीं है, जब मन करता है तब इसको बनाया जा सकता है। कॉन्स्टिट्यूशनल यानी कि एक संवैधानिक बॉडी है, संविधान में इसके बारे में लिखा हुआ है, और ये यहाँ पर बनाई जाती है जो प्रेसिडेंट के ऑर्डर के द्वारा यहाँ पर बनाई जाती है, ठीक है। ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो आप लोगों को यहाँ पर यह बताना है इसके बारे में कि तो किस आर्टिकल के तहत यहाँ पर आती है, ठीक है, और बाकी किसके ऑर्डर के द्वारा बनाई जाती है, ये भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। तो ये मैंने आप लोगों को बता ही दिया यहाँ पर प्रेसिडेंट्स के ऑर्डर। तो यहाँ पर आप लोगों को बोल सकते हैं president, governor, chief justice of India, तो कुछ भी ऐसे बन सकता है, पर आप लोगों को यहाँ पर आर्टिकल का नाम बताना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हमारी कंट्री में एक आईआईटी है, एक जो आईआईटी है उसके बारे में आप लोगों को यह बताना है कि फर्स्ट माइक्रो प्रोसेसर पावर उसके द्वारा यहां पर बनाया गया। देखिए नॉर्मली आप लोग जो भी आज के में इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं ना, तो पहले यहां पर जो बड़े बड़े यहां पर जो इंस्ट्रूमेंट यूज होते थे आज के में, पहले एक टाइम हुआ करता था जब कंप्यूटर को एक कमरे में रखा जाता था, पर आज के में आप लोग कंप्यूटर इतने छोटे छोटे हो गए हैं, बैग में लेकर घूमते हैं। इस तरीके से आप लोग बोल सकते हैं पॉकेट में भी कंप्यूटर को लेकर आज के में लैपटॉप इतने छोटे छोटे आ रहे हैं। तो इसी तरीके से ये पूरा काम आप लोग बोल सकते हैं माइक्रो प्रोसेसर के कंधे पर होता है। अब हमारी कंट्री में इसको डेवलप किया गया है, तो काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप लोगों को बताना है कौन सी आईआईटी के द्वारा इसको डेवलप किया गया है, इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में पता होना चाहिए। आगे बढ़ता हूं, आगे बात की जा रही है सेंट्रल कैबिनेट के द्वारा अभी नाम चेंज किया गया था, यहां पर एक एक नाम चेंज किया गया था एयरपोर्ट का, ठीक है। तो इस एयरपोर्ट का जो नाम चेंज किया गया था ये आप लोगों को ये बताना है कौन से राज्य में है ये एयरपोर्ट। इसका नाम यहाँ पर एक बार हम लोग देख लेते हैं किससे कौन सा नाम चेंज किया गया। तो जो पहला नाम था इस एयरपोर्ट का, इस एयरपोर्ट का पहला नाम था यहाँ पर ये था झारसुगुड़ा एयरपोर्ट पर, लेकिन बाद में इसका नाम चेंज करके किया गया यहाँ पर वीर सुरेंद्र साई एयरपोर्ट, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर ये एक पर्सनैलिटी थे जो कि यहाँ पर फ्रीडम फाइटर थे उस पर्टिकुलर एरिया में, तो इसको कौन से स्टेट की यहाँ पर बात करें ये आप लोगों को बताना है। आप लोगों को एक इंडियन प्लेयर का नाम बताना है जो कि फास्टेस्ट प्लेयर देखने को मिले, दो सौ, 200 जो उन्होंने सिक्सर यहां पर मारे ओडीआई मैच में, यानी कि जो वनडे मैच होता है उसमें 200 सिक्सर इनके द्वारा लगाए गए फास्टेस्ट, उनका नाम आप लोगों को बताना है। कौन से ऐसे फॉर्मर हमारी कंट्री के कैप्टन थे जिनका नाम अभी ICC hall of the fame में यहां पर रखा गया है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, खासकर आप लोगों को देखने को मिलेगा मैक्सिमम जो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है उनके नाम आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो एक फॉर्मर कैप्टन का भी नाम हमारी कंट्री के यहाँ पर रखा गया है। एक बात याद रखिएगा, ये क्वेश्चन अभी रिसेंटली पूछा भी गया है, सचिन तेंदुलकर का नाम इसमें नहीं है, ठीक है, क्योंकि एक टाइम पीरियड चाहिए होता है, एक आप लोग बोल सकते हैं कि एक कूलिंग टाइम पीरियड चाहिए होता है कि हाँ इसके बाद में यहाँ पर नाम रखा जाएगा रिटायरमेंट होने के बाद में, तो इसलिए उनका नाम अभी यहाँ पर नहीं है, ठीक है, तो इसमें कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं होनी चाहिए। अभी कौन से राज्य के द्वारा यहां पर इंडिया में वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट हॉस्पिटल बनाने की बात की गई है, ये राज्य का आप लोगों को नाम बताना है, तो काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में भी आप लोगों को पता होना चाहिए। इसके अलावा यहां पर पूछा जा रहा है एक अथॉरिटी का नाम, एक बॉडी का नाम हमारी कंट्री में, जो यहां पर आप लोग कोई भी अगर जैसे फ्रीज रेफ कोई भी कोई भी ऐसा इक्विपमेंट खरीद के लाते हैं, एसी वगैरह, तो यहाँ पर जो स्टार मार्क वगैरह दिए जाते हैं, ठीक है, एक स्टैंडर्ड लेवल जो तैयार किया जाता है, जो भी अप्लायंसेज आप लोग खरीद के लाते हैं या कोई प्रोसीजर इसके लिए क्रिएट किया जाता है, तो उस अथॉरिटी का नाम आप लोगों को यहाँ पर बताना है, काफी इंपॉर्टेंट है। तो यह टोटल आप लोगों के सामने नो क्वेश्चन, नो क्वेश्चन में से आप लोगों को बताना है कि कितने क्वेश्चन आप लोग यहाँ पर सही कर पा रहे हैं और अच्छे से अटेम्प्ट करना है, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन आप लोगों को ऑलरेडी पास्ट में पढ़ाए जा चुके हैं, कोई भी क्वेश्चन आप लोगों से नया क्वेश्चन नहीं पूछा है, ठीक है। तो आइए एक बार आंसर देख लेते हैं जो जो हम लोगों ने डिस्कस किया।
सबसे पहले हमारी कंट्री का जो यहाँ पर लॉन्गेस्ट अगर नेशनल हाईवे की बात करते हैं तो यह है नेशनल हाईवे 44, ठीक है। बात करते हैं अगर यहाँ पर नॉर्थ से साउथ में अगर आप लोग जाएंगे तो ये इवन नंबर के नेशनल हाईवे देखने को मिलेंगे, पर लेकिन अगर इससे वेस्ट में जाएंगे तो आप लोगों को ओड नंबर के नेशनल हाईवे आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और सबसे बड़ा कौन सा है, ये सबसे बड़ा आप लोगों को देखने को मिलेगा नेशनल हाईवे 44। तो कहां से है ये, नॉर्थ से साउथ में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। बात करते हैं यहाँ पर ये देखने को मिलेगा आर्टिकल 263 में बात की जाती है यहाँ पर इंटर स्टेट काउंसिल को गठन करने की और प्रेसिडेंट के ऑर्डर के द्वारा इसको गठन किया जाता है। आईआईटी मद्रास के द्वारा यहाँ पर देखने को मिला जो फर्स्ट माइक्रो प्रोसेसर पावर आप लोगों के यहाँ पर डेवलप किया गया है, यानी कि हमारी कंट्री में, तो ये आईआईटी मद्रास, ठीक है ना, जिसका नाम आज के में चेन्नई है, पर लेकिन ये यहाँ पर इनके नाम अभी चेंज नहीं किए गए, जैसे आईआईटी हो गया या फिर आप लोग बोल सकते हैं मद्रास हाईकोर्ट हो गया, इनमें अभी पुराने ही नाम चल रहे हैं। अगर बात करें यहाँ पर तो ये है उड़ीसा, उड़ीसा के द्वारा यहाँ उड़ीसा में यहाँ पर नाम चेंज किया गया था, यहाँ पर जो एयरपोर्ट का मैंने आप लोगों को बताया वीर सुरेंद्र साई एयरपोर्ट, ठीक है, तो इसके बारे में याद रखिएगा। रोहित शर्मा है वो प्लेयर जो कि फास्टेस्ट 200 यानी कि 200 छक्के इनके द्वारा मारे गए ओडीआई मैच में, तो इनके आप लोग नाम याद रख सकते हैं। राहुल द्रविड़ है वो पर्सनैलिटी जिनका नाम आप लोगों को देखने को मिलेगा आईसीसी हॉल ऑफ फेम में, तो ये इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, इसके बारे में आप लोग याद रखते हैं। बिहार है वो हमारी कंट्री का राज्य जिसमें वर्ल्ड का, देखिए सबसे बड़ी बात है वर्ल्ड का सबसे बड़ा हॉस्पिटल बनाने की बात की जा रही है, ना कि इंडिया का, तो इंपॉर्टेंट है। बात की जा रही है ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी के बारे में, तो ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी है वो यहाँ पर जो बॉडी जो यहाँ पर डिसाइड करती है क्या स्टैंडर्ड होना चाहिए, क्या लेवल होना चाहिए, जिस तरीके से आप लोग बोलते हैं ना स्टार मार्केट खरीद के लाना इक्विपमेंट, तो ये यहाँ पर इसके द्वारा ही डिसाइड किया जाता है। थोड़ा सा डिटेल में इसके बारे में आप लोग जाकर पढ़िएगा, कब स्टेब्लिश किया गया था, क्या क्या बातें हैं, इसके बारे में हल्का सा आप लोगों को एक्स्ट्रा आइडिया होना चाहिए। ओके, आइए चलता हूं अगले सेक्शन की ओर, काफी इंपॉर्टेंट सेक्शन है। तो जो सबसे इंपॉर्टेंट जो न्यूज आज की निकल कर आ रही है, ये आ रही है यहाँ पर फर्स्ट न्यूज आप लोगों के सामने। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा इंडिया का लॉन्गेस्ट यहाँ पर रेल कम रोड ब्रिज यहाँ पर इनोग्रेट किया गया, यानी कि रोड भी चलेगी साथ साथ में और रेल भी चलेगी इस ब्रिज पर, यानी कि इस पुल के ऊपर। तो ये ऐसा ब्रिज, ये पुल आप लोगों को देखने को मिलेगा जिसका नाम है यहाँ पर बोगीबील ब्रिज, ठीक है। बोगीबील ब्रिज से क्वेश्चन ये बन सकता है कि कहां पर बनाया जा रहा है, तो ये ब्रह्मपुत्रा रिवर के ऊपर बनाया जा रहा है, कहां पर, आसाम में बनाया जा रहा है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर ये आप लोगों से पूछा जा सकता है कि कौन सी ट्रेन इस पर फर्स्ट चली, तो यह फर्स्ट पैसेंजर ट्रेन इसके ऊपर चलाएगी इस ब्रिज के ऊपर, ठीक है। तो पैसेंजर ट्रेन चलाकर यहां पर इसको एक तरीके से इनोग्रेट किया गया। तो ये काफी इंपॉर्टेंट कई सारे क्वेश्चन आप लोगों के लिए बन सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है अटल बिहारी वाजपेयी जी के बारे में। अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर को हमारी कंट्री में गुड गवर्नेंस डे सेलिब्रेट किया जाता है। तो हमारी कंट्री में जो गुड गवर्नेंस डे सेलिब्रेट किया जाता है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर को, ये अटल बिहारी वाजपेयी जी का बर्थडे है, उसके उसके नाम पर यहाँ पर हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। जन्म हुआ था ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर नाइनटीन ट्वेंटी फोर में, और अभी यहाँ पर इसी साल में आप लोगों को देखने को मिला सोलह अगस्त यहाँ पर 2018 में इनकी डेथ हुई। तो इन्हीं के बारे में आप लोगों को याद रखना है। भारत रत्न भी इनको मिला था, ठीक है। भारत रत्न इनको कब मिला था ये मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा भी था, तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए। तो इनको भारत रत्न मिल चुका है और एक पर्सनैलिटी के साथ में इनको भारत रत्न मिला था, दोनों ही के बारे में आप लोगों को आइडिया होना चाहिए। तो जो भारत रत्न यहाँ पर मिला था इनको ये मिला था 2015 में, और किस पर्सनैलिटी के साथ ये मिला था, तो ये है मदन मोहन मालवीय जी, तो उनके साथ में इनको भारत रत्न दिया गया था।
अभी न्यूज में यहाँ पर ये भी इनके बारे में जो इनकी समाधि बनाई गई है न्यू दिल्ली में, ठीक है, तो सदैव अटल इनकी समाधि का नाम रखा गया है, ठीक है। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है, इसके बारे में आइडिया रखेगा। इसी के साथ में यहाँ पर ये सौ का सिक्का यहाँ पर जारी किया गया इन्हीं की याद में, तो ये भी क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा सकता है कौन सी पर्सनैलिटी के नाम पर सौ का सिक्का जारी किया गया है। यहाँ पर आप लोग इनकी तस्वीर देखने को मिलेगी और यहाँ पर 1924 से 2018 तक जो टाइम पीरियड रहा है वो आप लोग देख सकते हैं। लिखा हुआ है यहाँ पर अटल बिहारी वाजपेयी जी और यहाँ पर अटल बिहारी वाजपेयी, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ पर यह आप लोगों के सामने पूरी डिटेल। आगे बढ़ता हूं, आगे बात की जा रही है फर्स्ट मीटिंग अभी देखने को मिली यहाँ पर तीन कंट्री की मिलकर। तीन कंट्री कौन सी यहाँ पर? तीन कंट्री यहाँ पर अफगानिस्तान, इंडिया और जो यहाँ पर है ईरान। तो ये कहां पर हुई? ये हुई यहाँ पर ईरान में चाबहार पोर्ट सिटी में। ये यहाँ पर तीनों कंट्री को फायदा पहुंचाने वाली है चाबहार पोर्ट सिटी। तो इसी को लेकर यहाँ पर फर्स्ट किस तरीके से यहाँ पर चीजों को इंप्लीमेंट किया जा सकता है, तो ट्राइलेटरल मीटिंग आप लोगों को देखने को मिली। जाते आप लोग देखते हैं यहाँ से चाबहार पोर्ट यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा जो कि ईरान के अंडर में पड़ता है। ग्वादर पोर्ट यहाँ पर लोग देखते हैं जो कि पाकिस्तान के अंडर में पड़ता है और यहाँ से हम लोग इस तरीके से होते हुए आराम से अफगानिस्तान तक भी पहुंच सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग काबुल देख सकते हैं, अफगानिस्तान की कैपिटल, और ये हो गया यहाँ पर पाकिस्तान। और ये तो आप लोग जानते हैं ये हमारा प्यारा भारत, तो इसके बारे में याद रखिएगा। तो फर्स्ट जो मीटिंग देखने को मिली यहाँ पर ये अभी चाबहार पोर्ट सिटी ईरान में देखने को मिली तीनों कंट्री की। आगे यहाँ पर काफी इंपॉर्टेंट बात की जा रही है जीएसटी, जिसको बोलते हैं हम लोग गुड्स एंड सर्विस टैक्स। बात की जा रही है इससे रिलेटेड एंटी प्रॉफिटेरिंग अथॉरिटी के बारे में। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब यह है, मान लीजिए जीएसटी यहाँ पर इंप्लीमेंट हमारी कंट्री में जब से किया गया, पहले कोई यहाँ पर प्रोडक्ट था जिसपे अट्ठासी जिसपे अट्ठाईस परसेंट यहाँ पर टैक्स लगता था, पर लेकिन अट्ठाईस परसेंट से घटाकर गवर्नमेंट ने उस पर बारह परसेंट कर दिया। तो गवर्नमेंट ने तो उस पर बारह परसेंट कर दिया, पर लेकिन कोई दुकानदार जो है उस पर बारह परसेंट नहीं दे रहा है, वो अब तक भी इस पर अट्ठाईस परसेंट ही टैक्स ले रहा है। तो यहाँ पर ये जो अथॉरिटी है यहाँ पर ये इसको पनिश करेगी कि आप लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं और इसको यहाँ पर ये चीजें कंट्रोल करने को बोलेगी। तो इसी के तहत यहाँ पर हिंदुस्तान यूनिलीवर इस कंपनी को यहाँ पर पाया गया कि लगभग तीन सौ तिरासी करोड़ रुपए का जो यहाँ पर सामान है उसको यहाँ पर अब तक इसके अंडर में रखा गया है, यानी कि ये आप लोगों को देखने को मिला यहाँ पर। यानी कि मोटे शब्दों में बोलूं मैं आप लोगों से तो जो भी प्रॉफिट यहां पर जनता को देना चाहिए ये कंपनी वो प्रॉफिट जनता तक नहीं पहुंचा रही थी, इसीलिए यहां पर इसको पकड़ा गया है। और आप लोग देखते हैं इस कंपनी का नाम आप लोगों को पता है हिंदुस्तान यूनिलीवर, यानी कि इंडिया की कंपनी है, जो ये एक मुंबई बेस्ड कंपनी है हमारी ही कंट्री की, जो कि स्टेब्लिश की गई थी 1933, ठीक है, 1933 में ये स्टेब्लिश की गई थी। तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। आज के डेट में जो यहाँ पर सीईओ है ये है संजीव मेहता, ठीक है, तो इसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर काफी इंपॉर्टेंट यहाँ पे हिस्ट्री की बात की जा रही है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी यहाँ पर मंडे को अभी इन्होंने रिलीज किया यहाँ पर एक कमेमोरेटिव स्टैंप, यानी कि एक यादगार स्टैंप यहाँ पर जारी किया, यहाँ पर कॉइन जारी किया पाइका रेबेलियन के बारे में। ये एक तरीका विद्रोह था जो कि उड़ीसा में देखने को मिला, खासकर अंग्रेजों के खिलाफ जो यहाँ के लोकल लोग थे उनके द्वारा लड़ाई की गई। कब? यहाँ पर 1817 में। तो ब्रिटिश रूल के खिलाफ जो लड़ाई लड़ी तो उसी के बारे में यहाँ पर याद किया जा रहा है। तो काफी इंपॉर्टेंट है, आप लोगों से पूछा जा सकता है कि कौन से राज्य से कनेक्टेड था पाइका रेबेलियन, तो ये कौन से था, तो ये था यहाँ पर उड़ीसा राज्य से रिलेटेड, ठीक है। तो याद रख सकते हैं, लोकेशन आप लोगों को पता होनी चाहिए जब भी किसी राज्य की बात करते हैं। यहाँ पर उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़ हो गया यहाँ पर, और ये देखने को मिलेगा आप लोगों को आंध्र प्रदेश, ठीक है। तो इस तरीके से हर एक राज्य के बारे में आप लोग कम से कम बाउंड्री लोकेशन पता होनी चाहिए। और ये है पाइका रिबेलियन, ठीक है। आगे बढ़ता हूं, आगे यहाँ पर बात की जा रही है सिक्सटीन्थ मुंबई मैराथन, जो कि जनवरी 20 से नेक्स्ट ईयर स्टार्ट होने वाली है और लगभग आशंका लगाई जा रही है, लगभग सोचा जा रहा है कि लगभग कि पचास हजार लोग यहाँ पर पार्टिसिपेट करने वाले हैं। तो ये जो यहाँ पर जो ये मैराथन देखने को मिलेगी तो किसके द्वारा यहाँ पर ये स्टार्ट की जाएगी, तो जो महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर हैं ये है देवेंद्र फडणवीस, तो इनके द्वारा यहाँ पर इसको स्टार्ट किया जाएगा। तो याद रखिएगा मुंबई में होने वाली है ये। आगे यहाँ पर बात करते हैं अल कायदा को बोला जा रहा है कि ये हो सकता है कि यूके में आज की डेट में जो एयरपोर्ट है और या इसके अलावा जो पैसेंजर प्लेन है वहां पर अटैक किए जाए अलकायदा टेररिस्ट के द्वारा। ये यूके के जो सिक्योरिटी मिनिस्टर हैं तो उनके द्वारा यहाँ पर ये बात बोली गई है। यानी कि अलकायदा का खतरा ये नहीं कि हमारी ही कंट्री में है जो टेररिस्ट एक्टिविटीज का, वो आप लोगों को पड़ोसी देशों में भी देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जा रही है पचपनवीं एनिवर्सरी यहाँ पर, यह है सशस्त्र सीमा बल, ठीक है ना, सशस्त्र सीमा बल जिसको एसएसबी भी आप लोग बोलते हैं, ये देखने को मिली जो कि सेलिब्रेट की गई यहाँ पर। और जो यहाँ पर चीफ गेस्ट थे तो ये थे हमारी कंट्री के, यह state for home affair minister Kiren Rijiju, ठीक है। बीच में आप लोग यहाँ पर ये दिख रहे होंगे। तो यहाँ पर इसी के साथ में जो नेपाल और भूटान के डेलीगेट्स हैं वे भी यहाँ पर इस ओकेजन पे प्रेजेंट थे, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग याद रखते हैं सशस्त्र सीमा बल, क्योंकि यहाँ पर जो ये ड्यूटी करती हुई नजर आएगी ये नेपाल और भूटान वाली साइड में ही आप लोगों को ये ड्यूटी करते हुए नजर आते हैं। तो हल्का सा आइडिया आप लोग रख सकते हैं। बाकी लास्ट वीडियो में ये मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछे थे वीडियो के बीच में, तो काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर ये एशियन गेम जो कि इंडोनेशिया में जकार्ता और पेलमबंग दो सिटीज में आप लोगों को देखने को मिले, तो दोनों के नाम आप लोगों को याद रखना है। तो ये जो गेम थे टोटल मिलाकर 69 मेडल हमारी कंट्री के द्वारा जीते गए, 15 गोल्ड थे, 24 सिल्वर थे और 30 यहाँ पर ब्रॉन्ज थे। टोटल मिलाकर 69 मेडल थे यहाँ पर। जो हमारी रैंक यहाँ पर रही आठवीं रैंक हमारी रही, पर लेकिन जो टॉप तीन कंट्री थी चाइना, जापान और साउथ कोरिया, इनके द्वारा यहाँ पर टॉप किया गया। तो ये कुछ बातें हैं जो आप लोग इसके बारे में आइडिया रख सकते हैं। आगे चलता हूं, अब नजर डालते हैं यहाँ पर नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज के ऊपर। जो फर्स्ट न्यूज यहाँ पर निकल कर आ रही है आप लोगों के सामने, ये बात आ रही है हैंड इन हैंड। ये एक्सरसाइज देखने को मिली इंडिया और चाइना के बीच में। इंडिया और चाइना के बीच में इस एक्सरसाइज के बारे में आप लोगों को पहले भी बता चुका हूं। ये एक्सरसाइज 2017 में आप लोगों को नहीं देखने को मिली, ये होल्ड पर थी क्योंकि इंडिया और चाइना की आर्मी डोकलाम वाले सेक्टर में आमने सामने खड़ी हुई थी। अभी जो यहाँ पर जो यहाँ पर हमारी कंट्री की साइड से इलेवन सिख यहाँ पर जो यहाँ पर हमारी कंट्री वाले जो रेजिमेंट है उनके द्वारा यहाँ पर पार्टिसिपेट किया गया। और ये जो यहाँ पर गए चाइना में एक्सरसाइज आप लोगों को देखने को मिली, जो लीड किया गया यहाँ पर, तो यह है यहाँ पर कर्नल यह पुनीत प्रताप सिंह तोमर, इनके द्वारा यहाँ पर इसको लीड किया गया। तो चाइना में देखने को मिली hand on hand exercise India और चाइना के बीच में है। इसके अलावा जो यहाँ पर ये पार्टिसिपेट किया गया हमारी कंट्री के द्वारा 2017 में ये नहीं देखने को मिली। तो ये कुछ मोटी मोटी बातें हैं जिसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। आगे चलता हूं, आगे यहाँ पर बात की जा रही है, देखिए अभी कुछ दिनों पहले यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन ये आया था कि मान लीजिए कोई रेप विक्टिम है, किसी का रेप हो गया है, कोई दर्दनाक ऐसी घटना देखने को मिली, तो उसकी जो आइडेंटिटी है वो रिवील नहीं करनी है, यानी कि उसको उसका पिक्चर वगैरह, उसका नाम वगैरह कोई भी न्यूज़पेपर या मीडिया हाउसेज में उसको नहीं दिखाना है। यानी कि देखिए एक तो वहां पर वैसे ही एक इतनी गलत बात हो गई है, ऊपर से यहाँ पर एक एक ऊपर से यहाँ पर ऑल इंडिया में उसका चेहरा दिखा दिया जाता है, उससे उसको वैसी प्रॉब्लम फिर यहाँ पर फेस करनी पड़ती है आगे फ्यूचर में और भी कई सारी प्रॉब्लम। अगर वो सर उठा के ढंग से जीना भी चाहे तो सोसाइटी इतनी गंदी होती है, फिर उसको यहाँ पर ताने दे देकर परेशान कर देती है। तो इसीलिए यहाँ पर कम से कम अगर मान लीजिए कुछ ऐसी दुर्घटनाएं हो जाती हैं तो उनकी आइडेंटिटी रिवील नहीं करनी है।
और ये जो यहाँ पर बात की गई है ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। तो यहाँ पर बात की जा रही है, ये है मदन बी लोकुर, तो इनके द्वारा यहाँ पर ये इनकी जो पीठ थी इनके द्वारा यहाँ पर बेंच थी इनके द्वारा यहाँ पर ये बात बोली गई, क्योंकि सोसाइटी में अगर किसी के साथ में ये घटना हो जाती है तो यहाँ पर उसको एक तरीके से अनटचेबल मान लिया जाता है, यानी कि कुछ ऐसा कुछ गलत हो गया है। देखिए एक तो सोसाइटी ही कर रही है, ऊपर से सोसाइटी उसको नेग्लेक्ट भी करने लगती है, तो ये गलत बात है बिल्कुल, इसको बिल्कुल साइड में करना चाहिए और पुलिस को भी इसका खास ध्यान रखना चाहिए, सेंसिटिव होना चाहिए पुलिस को भी इन केस को लेकर। तो काफी इंपॉर्टेंट है, आइडिया रखिएगा। आगे जो न्यूज है ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, 2030 को यहाँ पर बोला जा रहा है as a international year of millets, ये बात की गई यहाँ पर फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, ठीक है। तो ये इंडिया ने काफी यहाँ पर जोर लगाया इसको अप्रूव करवाने के लिए, तो 2023 को यहाँ पर international year of the millets बोला गया है, ठीक है। तो ये अप्रूव किया गया यहाँ पर 160वां जो सेशन था यहाँ पर एफ ए ओ इसका, ये कहां पर हुआ, ये रोम में आप लोगों को देखने को मिला, यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का। इसके अलावा अगर मिलेट्स की यहाँ पर बात करते हैं तो मोटा अनाज आप लोगों को देखने को मिलेगा, जवार, बाजरा, रागी, या फिर इस तरीके से आप लोग इसको समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये सारा जो मोटा अनाज है या फिर माइनर मिलेट्स जो यहाँ पर है, ये सारी टर्म्स एक तरीके से बोली जाती है कि काफी अच्छा न्यूट्रिशन लेवल आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है इसके अंदर, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा मक्का की रोटी की मक्का की रोटी खाई जाती है सरसों के साग के साथ में, तो ये सारी चीजें जो यहाँ पर निकल कर आती है, इसका मतलब यही है कि एक तरीके से न्यूट्रिशन लेवल यहाँ पर अच्छा रहे, वो यहाँ पर देखने को मिलता है। और इसी के साथ में इंडिया की जो मेंबरशिप है एग्जीक्यूटिव बोर्ड के लिए, executive board of United Nation World Food Programme, तो उसके लिए यहाँ पर 2020 और 2021 आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिसको स्टेब्लिश किया गया था 1961 1960 में, ठीक है। इसके बारे में आप लोग हल्का सा याद रख सकते हैं। तो ये एक तरीके से यूएन का पार्ट है, ओके, इसके बारे में याद रखिएगा। बाकी अगर एक ऑर्गेनाइजेशन के बारे में तो इसी के बारे में हम लोग जान लेते हैं। ये food and agriculture organisation, food and agriculture organisation जो इसका गठन किया गया था, ये यहाँ पर 16 अक्टूबर 1945 में इसका गठन किया गया था। हेडक्वार्टर आप लोगों को इसका रोम यानी कि इटली में आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर इसके हेड की बात करें तो ये यहाँ पर है ग्राजिनो डा सिल्वा, ठीक है, जो करंट है इसकी डेट में हेड है, ठीक है। इसके अलावा अगर इसके फॉर्मेशन की बात करें तो क्यूबिक सिटी कनाडा में इसको फॉर्म किया गया था। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन एक तरीके की स्पेशलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इंटरनेशनल एफर्ट देती है कि ताकि भुखमरी जो जो हंगर है उसको हम लोग मिटा सकें। खासकर डेवलपिंग कंट्री में किस तरीके से हम लोग डेवलप और डेवलपिंग कंट्री दोनों मिलकर काम कर सकते हैं भुखमरी को मिटाने के लिए। और आप लोगों को वो भी पता होना चाहिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट जो गोल है उनमें भी हम लोग बात करते हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल भी एक तरीके ऐसे गोल है हमारी सोसाइटी के लिए ऑल ओवर वर्ल्ड में अगर आप लोग जाएंगे, ताकि जो भी कुरीतियां हैं हमारी सोसाइटी में उनको निपटाया या फिर मिटाया जा सके, तो उसको भी यहाँ पर इसको सपोर्ट करता हुआ ये नजर आएगा। नेक्स्ट यहाँ पर नजर डालते हैं कि स्टेट की न्यूज के ऊपर, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट न्यूज आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगी। मैरी कॉम को ऑनर दिया गया है यहाँ पे मिथोइलिमा, ये एक तरीका अवार्ड दिया जाता है यहाँ पर। इसके तहत ये माना जाता है कि काफी एक्सीलेंट पर्सनैलिटी है, यानी कि एक तरीके से एक बहुत ऊपर उठी हुई पर्सनैलिटी इसको माना जाता है, इस तरीके का दर्जा यहाँ पर दिया जाता है मणिपुर गवर्नमेंट के द्वारा, क्योंकि इनको वर्ल्ड वुमेन जो चैंपियनशिप अभी देखने को मिली, छठा गोल्ड यहाँ पर इनके द्वारा जीता गया, तो उसके तहत ध्यान में रखते हुए यहाँ पर इनको ये अवार्ड इस तरीके का दिया गया। ये दिया गया यहाँ पर चीफ मिनिस्टर जो है एन बीरेन सिंह, इनके द्वारा यहाँ पर ये इनको नवाजा गया। इसके लिए यहाँ पर दस लाख रुपए जो दिए जाते हैं वो यहाँ पर चेक की फॉर्म में इनको दिए गए। बॉक्सर है हमारी कंट्री की, आप लोग इनका नाम जरूर याद रखिए, काफी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है। और एक और बात यहाँ पर बोली गई है यहाँ पर चीफ मिनिस्टर के द्वारा कि एक रोड का नाम भी इनके नाम पर रखने की बात की जा रही है, एमसी मैरी कॉम रोड, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ में हाईएस्ट वुमेन का अवार्ड यहाँ पर दिया जाता है। और आप लोगों को ये भी पता होना चाहिए बीएसएनएल की ब्रांड एम्बेसडर भी यहाँ पर आज के डेट में मैरी कॉम जी ही हैं, तो ये भी आप लोग आइडिया रख सकते हैं। आगे बात की जा रही है यहाँ पर पार्टनर फोरम के बारे में, तो ये एक तरीका मंच यहाँ पर इनोग्रेट करने की कोशिश की गई हमारी कंट्री में। फोर्थ यहाँ पर पार्टनर फोरम न्यू दिल्ली में देखने को मिला। फोकस क्या है, फोकस यहाँ पर यह दिया गया कि किस तरीके से यहाँ पर अलग अलग कंट्री से लोग यहाँ पर आए और मैटरनल और इसके अलावा न्यू बॉर्न या फिर जो चाइल्ड हेल्थ है उसके ऊपर फोकस दिया जा सके, इसमें पार्टनरशिप यहाँ पर देखने को मिले। तो दो डे की इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस ये देखने को मिली न्यू दिल्ली में। इसमें इन्वाइट किया गया हर एक लेवल पर ग्लोबल और रीजनल जो भी बॉडी है, जैसे जी सेवन हो गया, जी ट्वेंटी हो गया, ब्रिक कंट्री हो गया, इन सबको यहाँ पर इन्वाइट किया गया। ठीक है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट फोरम थी जो कि लॉन्च की गई थी 2015 में। फोकस ये है कि किस तरीके से बच्चों की हेल्थ को सुधारा जाए, जो यहाँ पर औरतें होती हैं उनकी हेल्थ पर फोकस दिया जाए जा सके, ताकि कई बार बच्चा पैदा करते हुए जो मौत हो जाती है महिला की उसको रोका जा सके, जो लड़कियां होती हैं उनकी ध्यान रखी जा सके, न्यू बॉर्न जो बच्चे होते हैं उनकी ध्यान रखी जा सके, तो इन सब पर फोकस देने की बात की गई। लगभग यहाँ पर 1000 प्लस यहाँ पर लोग देखने को मिले, तो बहुत सारे लोग लगभग 92 कंट्री अक्रॉस द 10 कंस्टिट्यूएंसीज यहाँ पर हमारी कंट्री में भी बहुत सारे लोग यहाँ पर कलेक्ट हुए और सबने यहाँ पर इन सब चीजों के बारे में डिस्कस किया। तो पार्टनर फोरम किससे रिलेटेड है ये पूछा जा सकता है, कहां पर अभी होती हुई आप लोगों को नजर आई ये पूछा जा सकता है, तो कौन कौन यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहा है, तो हमारी कंट्री नहीं ऑल ओवर वर्ल्ड यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहा था। तो ये भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें आइडिया जरूर रखिएगा। आगे चलता हूं, आगे बात करते हैं person in news. Person in news में काफी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, ये है पर्सन ऑफ द ईयर भी। पर्सन ऑफ द ईयर कौन है यहाँ पर? जमाल खशोगी। जमाल खशोगी यहाँ पर वही पर्सनैलिटी है जिसको यहाँ पर जो सऊदी अरेबिया के द्वारा तुर्की में उनका जो कॉन्सुलेट है वहां पर जाकर इसकी हत्या कर दी गई थी। तो जो टाइम्स मैगजीन है उसने यहाँ पर इनको पर्सन ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया, क्योंकि जर्नलिस्ट थे ये एक, और इस तरीके से जर्नलिस्ट को यहाँ पर अगर इस तरीके से यहाँ पर हत्या की जा रही है तो कहीं ना कहीं एक तरीके यहाँ पर प्रोटेस्ट भी उसके खिलाफ यहाँ पर देखने को मिलता है। टाइम्स मैगजीन जो यहाँ पर है person of the year title, ये दो हजार, ये 1927 से स्टार्ट किया गया था, अब ये एनुअली यहाँ पर पब्लिश किया जाता है। फोर डिफरेंट कवर में आप लोग यहाँ पर ये देखने को मिलती है मैगजीन, जिसमें यहाँ पर जर्नलिस्ट से रिलेटेड या कोई भी बात होती है तो यहाँ पर अगर किसी पर्सनैलिटी का नाम आ जाता है तो इसका मतलब ये है कि वो पर्सनैलिटी काफी इंपॉर्टेंट है और आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है अगर मैगजीन के कवर पर नाम देखने को मिलता है। तो हल्का सा आइडिया इसके बारे में आप लोग जरूर रख सकते हैं।
आगे बात करते हैं एक नेशनल पार्क के बारे में, काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर जो आज का नेशनल पार्क है ये है यहाँ पर कालेसर नेशनल पार्क। लोकेशन पहले से पूछी जा सकती है तो ये है यमुनानगर हरियाणा में। इसके अलावा यहाँ पर लेपर्ड या फिर बर्ड वॉचर यानी कि जो चिड़िया देखना पसंद करते हैं लेपर्ड आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। रेड जंगल फॉल भी आप लोगों को यहाँ पर अदर बर्ड के साथ में देखने को मिल जाएगा। ये इस तरीके से देखते हैं यहाँ पर, ये यहाँ पर इस तरीके का मुर्गा यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाता है। इसी के अलावा फुल बायोडाइवर्सिटी साल के जो ट्री है ये सब चीजें, इस बहुत सारी चीजें आप लोग यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। इसी के साथ में जो नेशनल पार्क है इसको ये है यहाँ पर कालेसर यानी कि इसको शिवा जो कि यहाँ पर एक टेम्पल लोकेटेड है उसके नाम पर आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जो प्रोटेक्टेड एरिया का नाम रखा गया है। 2003 में इसको डिक्लेयर किया गया था एज ए नेशनल पार्क, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर नेशनल पार्क एक कालेसर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी आप लोगों को देखने को मिलेगी, जो कि यहाँ पर सेंचुरी थी, नोटिफाई की गई थी यहाँ पर 1996 में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है। बाकी लोकेशन है यहाँ पर आप लोगों के सामने एग्जैक्ट, जो कि आप लोग मैप में देख सकते हैं। ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों से लास्ट वीडियो में पूछे थे, जो क्विज था हमारा लास्ट में, इसको अटेम्प्ट कीजिए, इस, इसको आंसर आप लोगों के सामने। बाकी इसके बाद में आप लोगों का एक क्विज आ गया जिसका आप लोगों को आंसर देना है, ठीक है। बात की जा रही है चाइना फर्स्ट योगा कॉलेज खोलने वाला है कहां पर, यह है यूनान प्रोविंस में। इसके अलावा पचास ब्रांच भी इसकी देखने को मिलेगी, तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। हाँ, ये ऑल ओवर वर्ल्ड में इक्कीस जून को वर्ल्ड योगा डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। उत्तर प्रदेश के जो मिनिस्टर हैं यहाँ पर उनके द्वारा यहाँ पर इन्वाइट किया गया है अलग अलग एरिया से लोगों को पार्टिसिपेट करने के लिए कुंभ मेला, जो कि 2019 में यहाँ पर उत्तर प्रदेश में आप लोगों को इलाहाबाद यानी कि प्रयाग में देखने को मिलेगा, ठीक है, नाम याद रखिएगा। इसके अलावा यहाँ पर ये मैंने आप लोगों से डिस्कस कर ही लिया, ब्रह्मपुत्रा रिवर पर यहाँ पर बोगीबील ब्रिज का जो इनॉग्रेशन किया गया है आज यहाँ पर ये ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर को हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। नेशनल कंज्यूमर जो डे है ये ट्वेंटी फोर्थ ऑफ दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। थीम काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, timely disposal of the consumer complain, यानी कि जो भी जो यहाँ पर कस्टमर है उनकी जो भी कंप्लेन है उनको जल्दी से जल्दी उनका निवारण कीजिए, उनका सोल्यूशन कीजिए। मैंने आप लोगों को हंड्रेड रुपीज का जो कॉइन दिखाया था वो प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी जी की याद में यहाँ पर वो आप लोगों को देखने को मिला। इसी के साथ में इंडिया और साउथ कोरिया के द्वारा बात की जा रही है वीजा ऑन अराइवल, यानी कि आते ही आप लोगों को वीजा मिल जाएगा, कोई टेंशन नहीं है, आप लोग आसानी से यहाँ पर घूमने आ सकते हैं। सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी वो आप लोगों को देखने को मिली गुरुग्राम हरियाणा में। ओके, आइए एक बार देख लेते हैं क्या क्या आज हम लोगों ने डिस्कस किया, उसके बाद में आप लोगों का हो गया एक छोटा सा क्विज जिसको आप लोगों को अच्छे से पार्टिसिपेट करना है, ठीक है। सबसे पहले हम लोगों ने जना उधम सिंह जी के बारे में डिटेल में डिस्कस किया, इसी के साथ में बाबर के बारे में हम लोगों ने थोड़ी इंफॉर्मेशन ली। बाकी हम लोगों ने यहाँ पर एक छोटा सा टेस्ट था जो कि रिविजन आप लोग बोल सकते हैं, उसके आंसर भी हम लोगों ने देखे। इसके अलावा सबसे पहले हम लोगों ने देखा यहाँ पर बोगीबील ब्रिज के बारे में इनॉग्रेट किया गया हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। नेक्स्ट यहाँ पर हम लोगों ने अटल बिहारी वाजपेयी जी के बारे में जाना और ये कॉइन भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिला, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ट्राइलेटरल मीटिंग देखने को मिली इंडिया अफगानिस्तान और ईरान के बीच में, ये आप लोगों को ईरान में देखने को मिली, खासकर किससे रिलेटेड, चाबहार पोर्ट से रिलेटेड। यहां पर बात की जा रही है जीएसटी की एंटी प्रॉफिटिंग अथॉरिटी के द्वारा यहां पर एचयूएल को यहाँ पर गिल्टी पाया गया है, यहाँ पर कस्टमर को उसका फायदा नहीं पहुंचा रही है। इसके अलावा पाइका रिबेलियन के बारे में हम लोगों ने जाना, जो कि आप लोगों को देखने को मिल रहा है उड़ीसा में, इसके बारे में जाना, तो इसके बारे में आइडिया रखिएगा। नेक्स्ट आप लोगों के सामने मुंबई मैराथन जो कि अगले साल जनवरी में 20 जनवरी से स्टार्ट होने वाली है। बोला जा रहा है अलकायदा के टेररिस्ट एक्टिविटीज होने वाली है यहाँ पर यूके में एयरपोर्ट के रिलेटेड या फिर पैसेंजर प्लेन, तो इसको थोड़ा सा सख्त कर दीजिए आप लोग ताकि हरकतें न देखने को मिले। पचपनवीं यहाँ पर ssc की जो एनिवर्सरी देखने को मिली, आइडिया आप लोग रखते हैं। चीफ गेस्ट यहाँ पर किरण रिजिजू जी। बात की जा रही है यहाँ पर, ये आंसर थे आप लोगों के सामने जो वीडियो के बीच में पूछे गए थे, उनके आंसर हैं जिनको आप लोगों ने अच्छे से आंसर दिया। इसी तरीके से आप लोगों को पार्टिसिपेट करना है। बाकी जो यहाँ पर हैंड इन हैंड एक्सरसाइज के बारे में जाना इंडिया और चाइना के बीच में। नेक्स्ट हम लोगों ने यहाँ पर जाना विक्टिम की कोई आइडेंटिटी रिवील नहीं करनी है, ये बोला है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। इसके अलावा हम लोगों ने यहाँ पर जाना 2023 को international year of the millets celebrate करने की बात की जा रही है। नेक्स्ट हम लोगों ने जाना फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। इसके अलावा जो नेक्स्ट थी न्यूज यहाँ पर मैरी कॉम को जो एक अवार्ड दिया गया उसके बारे में जाना। नेक्स्ट हम लोगों ने जाना यहाँ पर पार्टनर फोरम 2018 जो कि न्यू दिल्ली में देखने को मिली। इसके अलावा हम लोगों ने पर्सन ऑफ द ईयर जो यहाँ पर दिया गया टाइम मैगजीन के द्वारा, वो हम लोगों ने जाना। नेक्स्ट आप लोगों के सामने यहाँ पर कालेसर नेशनल पार्क के बारे में जाना और बाकी हम लोगों ने ये आज के क्वेश्चन, ये क्वेश्चन के आंसर थे, ये आप लोगों के देखिए। अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं एक छोटा सा क्विज जिसका आंसर आप लोगों को देना है, अच्छे से पार्टिसिपेट करना है। तो क्या क्या क्वेश्चन है यहाँ पर। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने, जो समाधि अभी यहाँ पर बनाई गई है भारत रत्न फॉर्मर हमारे जो प्राइम मिनिस्टर थे अटल बिहारी वाजपेयी जी की, उसका नाम क्या है, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन ये है कि जो फर्स्ट मीटिंग अभी देखने को मिली आप लोगों को, ट्राइलेटरल मीटिंग थी यहाँ पर इंडिया, अफगानिस्तान और ईरान, तो ये कहां पर मीटिंग हुई, उस सिटी का नाम आप लोगों को बताना है, यानी कि उस कंट्री का नाम बताना है। चलिए, एंटी प्रॉफिटरिंग जो अथॉरिटी है यहाँ पर, उसने किसको यहाँ पर गिल्टी पाया है जिसके द्वारा यहाँ पर लगभग 383 करोड़ रुपए का कंज्यूमर को फायदा नहीं पहुंचा है, तो ये बताना है आप लोगों को। पाइका रिबेलियन जो आप लोगों को विद्रोह जिसको हम लोग बोलते हैं, ये अगेंस्ट द ब्रिटिश था, तो कौन से राज्य में आप लोगों को देखने को मिला। इसके अलावा जो मैराथन की बात की जा रही है, कौन से नंबर की मैराथन है जो कि 20 जनवरी से लगभग 50,000 लोगों के पार्टिसिपेट होने की बात की जा रही है, जो कि महाराष्ट्र में आप लोगों को देखने को मिलेगी। इस मैराथन का नंबर आप लोगों को बताना है। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जिसको एफएओ बोलते हैं, उसके द्वारा अभी international year of the millets observe करने की बात की गई है, तो कौन से ईयर को international millets of the observe करने की बात की गई है। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। आई होप कि आप लोगों को लेक्चर पसंद आया होगा। अगर पसंद आता है तो लाइक करना मत भूलिएगा। इसी के साथ में चीजों को शेयर कर दिया कीजिए फेसबुक, व्हाट्सएप या फिर जहां पर भी आप लोग सोशल मीडिया साइट पर कनेक्टेड हैं, जिससे कि और ज्यादा जो बच्चे हैं उनको कनेक्ट किया जा सके ताकि उनको भी फायदा पहुंचाया जा सके। अगर ये नहीं कर सकते तो किसी को पढ़ा दीजिए, ये भी आप लोगों के पास में ऑल्टरनेटिव है, जब भी टाइम मिले किसी को पढ़ा दीजिए। अपने पास सफाई रखिए, आसपास सफाई रखिए, पानी और पेड़ पौधों को सेव कीजिए, पॉलिथीन और प्लास्टिक बैग वगैरह बिल्कुल यूज नहीं करना है। आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।